Hello everyone, welcome back to my channel PsychologyKiPaathshala, and um, I am back with another uh, topic uh, which is intelligence, and here we'll be also talking, mainly we'll be talking about the Spearman's theory of intelligence, क्योंकि ये एक, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है, uh, जिससे कई सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। And believe me, if you study this entire lecture, तो मुझे लगता है कि आपको स्पीयरमैन कहीं से भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, because this is overall, ये जो नोट्स हैं ये पूरे मेरे हैं and I have prepared it by you know studying from every aspect, हर जगह से इसको पढ़ के ही मैंने बनाया है। So if you study this, I think and I hope कि आपको कहीं और पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं and without wasting any of the time हम शुरू करते हैं, right. Okay, so I think there was some problem. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो शुरू करने से पहले we will start with the definition of intelligence. Intelligence क्या है? अगर हम वेक्सलर की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग चलें, uh, जो कि साइकोलॉजी में बहुत ही, you know, I have brought all the useful informations, useful definitions जो आपको हेल्प करेगा। इंटेलिजेंस जो है वो क्या है? It is the aggregate or the global capacity of the individual to act purposefully, think rationally and deal effectively with the environment. तो वेक्सलर की ये डेफिनेशन थी कि एक इंडिविजुअल के अंदर ग्लोबल का मतलब क्या होता है? हर तरीके से, right? Global means entire thing, right? तो ग्लोबल एक कैपेसिटी होती है कि वो एक पर्पसफुली एक्ट कर सके, मीन्स वो जो भी कुछ कर रहा है it is with an aim to achieve a goal, एक पर्पस के साथ उसके एक्शंस होने चाहिए। वो रैशनली सोचता हो। रैशनली का मतलब क्या है? He is thinking everything very logically. वो लॉजिकली चीज़ें को आ, सोच रहा होता है, हैंडल कर रहा होता है, विदाउट एनी बायसनेस वो सोचता है रैशनल तरीके से, राइट uh, right? किसी भी तरीके का कोई भी बायस नहीं होता है और अपने एनवायरनमेंट के साथ वो अच्छी तरीके से इफेक्टिवली डील कर पाता है, राइट right? उसके बाद यहाँ पे क्या है, मोर जो वेक्सलर है उन्होंने एक इनकी जो डेफिनेशन दी कि the capacity of the individual to understand the world about him and his resourcefulness to cope with its challenges, कि वो एक उसके अंदर एक कैपेसिटी होनी चाहिए कि वो चीज़ों को समझ पाए, अपने आसपास की चीज़ों को, और अ, एक यू नो रिसोर्सफुलनेस को कि क्या रिसोर्सेज अवेलेबल है एनवायरनमेंट में ताकि वो उन चैलेंजेस के साथ उसे डील कर सके। तो ये दूसरी डेफिनेशन थी। अब फोर एलिमेंट्स होते हैं दैट इज बेसिकली जो इम्पोर्टेंट होते हैं एक इंटेलिजेंस, अ, के लिए। डायरेक्शन, डायरेक्शन का मतलब क्या है? Ability to set up a goal and work towards it. आपका डायरेक्शन बहुत मायने रखता है, राइट right? जैसे अगर हम किसी चीज़ के लिए प्रिपेयर, अगर हम चाहते हैं कि हम, अ, डॉक्टर बने, तो उस डॉक्टर की पढ़ाई के लिए ऑफ कोर्स हमें वही सारी चीज़ों को फॉलो करना पड़ेगा जो हमें उस डॉक्टर बनने के पाथ तक लेके जाए, राइट? अगर हमें डॉक्टर बनना है तो हम क्लैट तो नहीं निकालेंगे, हम लॉयर बनने के स्टेप्स तो पूरे नहीं करेंगे। तो अगर इस तरीके से इजी लैंग्वेज में समझा जाए तो डायरेक्शन का मतलब होता है कि हम उसी गोल की तरफ एक्ट कर रहे हैं, हमारा जो एक रास्ता है वो सही होना चाहिए। सो, सबसे पहला एलिमेंट तो इंटेलिजेंस का होता है डायरेक्शन। दूसरा होता है अडेप्टेबिलिटी। अडेप्टेबिलिटी जिसको कहते हैं एडजस्टमेंट्स, मतलब कि हमें कोई प्रॉब्लम सॉल्व करनी है तो उसके अकॉर्डिंग, उस प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग हम कुछ नेसेसरी एडजस्टमेंट्स कर लें, राइट? तो फॉर एग्जाम्पल जैसा होता है ना, कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है, अब हमने उस, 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 उस चीज़ को सॉल्व करने के लिए हमने एक नए रास्ते निकाले, हमने एडजस्ट किया थोड़ा सा, तो ये, ये सारी चीज़ें क्या है, अडेप्टेबिलिटी, कि हम अडेप्ट हो पा रहे हैं उस सिचुएशन में, राइट। कॉम्प्रिहेंशन, कॉम्प्रिहेंशन का क्या मतलब होता है? Have a basic understanding of exactly what the problem is. हम सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, हम कॉम्प्रिहेंड गलत करते हैं। For example whatever is the problem, अब हम उस प्रॉब्लम को, को ध्यान ही में नहीं, हम उस प्रॉब्लम को जो सॉल्व भी कर रहे हैं तो हम समझ ही नहीं पा रहे हैं पहली चीज़ तो वो क्या प्रॉब्लम है, राइट। तो हम क्लियरली जब तक प्रॉब्लम नहीं कॉम्प्रिहेंड कर पाएँगे कि एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम है, हम उसे सॉल्व नहीं कर पाएँगे। कॉम्प्रिहेंड करना, इंटरप्रेट करना, इंटरप्रेट, इंटरप्रिटेशन ऑफ द प्रॉब्लम। और चौथा होता है सेल्फ इवेलुएशन। सेल्फ इवेलुएशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या एक, एक खुद का हम आइडिया लगाते हैं कि क्या हम इन चीज़ों को सही सॉल्व कर पाए हैं या क्या हम इसको कर पाएँगे। ये जो सेल्फ इवेलुएशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि अगर आप सेल्फ इवेलुएशन आपका गलत है, नेगेटिव है अपने बारे में, तो आप उन चीज़ों को सॉल्व नहीं कर पाएँगे। सो बेसिकली इंटेलिजेंस में ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगेन हावर्ड गार्डनर ने, जिन्होंने थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंसेस भी दिया है, राइट, उन्होंने इंटेलिजेंस को कैसे डिफाइन किया था? It is basically the ability or the skill to solve problems or to fashion products which are valued within one or more cultural settings. कि किस तरीके से हमारी क्या एबिलिटी है, हमारी जो स्किल्स होती है कि हम प्रॉब्लम्स को सॉल्व uh, कर पाएँ जो कि कल्चरल सेटिंग्स में होती है। सो, ये हावर्ड गार्डनर की डेफिनेशन थी। अगेन स्टर्नबर्ग, स्टर्नबर्ग ने ट्रायर्किक थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस दिया था। I will try my level best कि मैं ऑलमोस्ट सारी सारी इंपॉर्टेंट थ्योरीज को इंटेलिजेंस की डिस्कस कर पाऊँ, बट जितना भी टाइम मिलता है उसके अकॉर्डिंग आई ऑलवेज प्रिपेयर। तो इंटेलिजेंस uh, क्या है स्टर्नबर्ग के according? It, it comprises the mental abilities necessary for adaptation, shaping and selection of the environmental context. कि हम किस तरीके से अडाप्ट कर रहे हैं, हम किस तरीके से शेप कर रहे हैं, मॉडिफाई कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं। शेप का मतलब होता है मॉडिफाई करना, ऑल्टर करना, चेंज करना सिचुएशंस को, और हम किस तरीके से सिलेक्शन कर रहे हैं किसी भी एनवायरमेंटल कॉन्टेक्स्ट में, राइट। तो ये स्टर्नबर्ग की थ्योरी थी, सॉरी डेफिनेशन थी। उसके बाद बीने एंड सिमोन जो है 1905 में इन्होंने इंटेलिजेंस को डिफाइन किया as the ability to जज वेल, रीजन वेल, अंडरस्टैंड वेल। कि हमारे अंदर की जो एबिलिटी होती है कि हम चीज़ों को अच्छे से जज कर पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, उसको एक रीज़न दे पा रहे हैं। तो अगर हम इन सारी डेफिनेशंस को देखें तो इसमें कुछ ना कुछ कॉमन एलिमेंट्स है। आपने देखा होगा कि इसमें कहीं ना कहीं एक कॉमन एलिमेंट्स निकल कर आ रहे हैं। और सबसे पहला कॉमन एलिमेंट है अडेप्टेशन। अडेप्टेशन एक, एक इंपॉर्टेंट कॉमन एलिमेंट है कि हम किस तरीके से अपने एनवायरनमेंट में अडाप्ट कर रहे हैं, अपने एनवायरनमेंट को चेंजेस कर रहे हैं, मॉडिफाई कर रहे हैं, फिर अपने बिहेवियर को हम मॉडिफाई कर रहे हैं, राइट। अब अगेन अडेप्टेशन क्या है कि हम किस तरीके से अपने बिहेवियर को मॉडिफाई करते हैं एनवायरमेंटल डिमांड्स को पूरा करने में। सेकंड कॉमन एलिमेंट क्या है? एबिलिटी टू थिंक एब्स्ट्रैक्टली। और तीसरा क्या है? एक्वायरिंग न्यू इंफॉर्मेशन। तो ये जो चीज़ें हैं, ये कुछ चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ज-, अगर हम ये सारी डेफिनेशंस की एनालिसिस करें तो हमें क्या पता चलेगा कि इंटेलिजेंस में तीन जनरल क्लासेस ऑफ एबिलिटी होती है। पहला क्या है? अडाप्टिंग टू न्यू सिचुएशंस। पहला क्या है? Adapting of the new situations and changing of the task demands, using resources effectively, adapting to new situations. उसके बाद लर्निंग, एक्सपीरियंस, ट्रेनिंग से और एब्स्ट्रैक्टली सोचना। ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है इंटेलिजेंस के लिए, राइट। अब आ जाते हैं स्पीयरमैन की two factor theory of intelligence में। अब इसमें जो भी चीज़ें हैं ये इसी से आपको क्वेश्चंस आएँगे। अगर if you are very clear with this theory, आप कोई भी आंसर कर सकते हो क्वेश्चन को। सो, सबसे पहले तो चार्ल्स स्पीयरमैन की जो थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस है उसे हम two factor theory of intelligence भी कहते हैं। टू फैक्टर क्यों कहते हैं ये आगे आपको पता चल जाएगा। मेजर कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं इनका हिस्ट्री ऑफ साइकोलॉजी में, और इन्होंने क्योंकि फैक्टर एनालिसिस यूज किया था तो कैटल ने भी फैक्टर एनालिसिस का यूज किया था, बट स्पीयरमैन को जो है स्पीयरमैन ने भी इसे यूज़ किया था। And he was an eminent psychologist और एक स्टेटिस्टिशियंस थे जिन्होंने कोरिलेशन uh, को समझने की कोशिश की थी between mental test and Spearman was critical of Binet Simon's theory. Spearman जो है वो बीने एंड सिमोन की थ्योरी, क्योंकि जब आप बीने एंड सिमोन के बारे की थ्योरी में अगर आप देखें तो बीने एंड सिमोन ने जनरल फैक्टर दिया था इंटेलिजेंस का कि intelligence comprised of general factor. लेकिन इनकी थ्योरी से फिर स्पीयरमैन की थ्योरी आई और इन्होंने बोला कि जनरल फैक्टर के साथ एक स्पेसिफिक फैक्टर भी होता है। तो he was concern to test the theory कि जो ऑब्टेन्ड कोरिलेशन होता है वेरियस टेस्ट ऑफ इंटेलिजेंस में, क्या ये इंटायरली जनरल इंटेलिजेंस की वजह से है, क्या ये इंटायरली जनरल फैक्टर की वजह से है। तो ये इस थ्योरी को टेस्ट करना चाहते थे जो बीने एंड सिमोन ने दिया था। And he wanted to see कि the obtained intercorrelations between various test of intelligence they were entirely due to the general factor. और जब इन्होंने टेस्ट को इवेलुएट करा तो उन्होंने आइडेंटिफाई किया that the scores of the same participants were similar in every test, कि जो सेम पार्टिसिपेंट्स हैं उनके जो स्कोर्स हैं वो हर टेस्ट में सिमिलर आ रहे हैं। यानी कि a person who scored high marks in one aptitude test scored the same marks in other aptitude test. कि जो, जो भी पर्सन है, जो अगर उसको एक एप्टीट्यूड में हाई मार्क्स मिल रहे हैं तो सेम मार्क्स उसे दूसरे में भी मिल रहे हैं, और जो पर्सन को लो मार्क्स एक में मिल रहे हैं उसको दूसरे में भी लो मिल रहे हैं। तो वो इस कंक्लूजन में आए कि there is a factor between intellect and cognitive abilities of a person, कि कोई ना कोई ऐसा फैक्टर जरूर है जो इंटेलेक्चुअल और कॉग्निटिव एबिलिटीज के बीच में आता है। फिर उन्होंने फैक्टर एनालिसिस टेक्निक को एम्प्लॉय किया और जब इन्होंने एग्जाम, एग्जामिन किया तो ही concluded that factors related to intelligence could be expressed numerically. तो उन्होंने कहा कि फैक्टर्स जो होते हैं उनको हम न्यूमेरिकली दिखा सकते हैं, राइट। तो he propose that the various mental traits are not independent of each other and there exist a factor called general factor. फिर उन्होंने कहा कि कुछ ऐसी मेंटल ट्रेट्स होती है जो इंडिपेंडेंट नहीं है, जो हर इंसान में कहीं ना कहीं पाई जाती है, और उन्होंने इसको जी फैक्टर का नाम दिया। In addition he also recognised specific factors जो पर्टिकुलर टेस्ट में स्पेसिफिक भी थे। There were some specific factors. तभी ना एक अगर किसी का हाई मार्क्स एक में आ रहा है तो दूसरे में उसका हाई आ जा रहा है, और जिसका लो एक में आ रहा है तो दूसरे में भी हाई आ जा, लो आ जा रहा है। तो जी फैक्टर जो है उन्होंने कहा it is linked to the general ability of the person and the S factor is linked to the specific ability of the person. G factor क्या है? जनरल एबिलिटी टास्क का फैक्टर है कि जो हमारी कैपेबिलिटी होती है कि हम जनरल मेंटल एबिलिटी के टास्क करें, और एस फैक्टर किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? Specific abilities of the person के लिए। तो स्पीयरमैन ने देखा कि intelligence could be explained by G and S factor, where G factor is de- determined exclusively by inheritance. और उन्होंने बोला कि जो G factor है वो पूरी तरीके से एक्सक्लूसिवली इनहेरिटेड होता है। Amount of G factor present varies with each specific ability. लेकिन जो G factor, जो presence of G factor है वो किससे वेरी होगा? हमारे स्पेसिफिक एबिलिटी से। तो every specific factor is correlated with other specific factor. यानी हम, अ, इन्होंने स्पीयरमैन की थ्योरी ने बोला कि there are, there is a single G factor but there are many S factors. इन्होंने एलेबोरेट किया, इन्होंने अपने काम को रिवाइज किया, एबिलिटीज ऑफ मैन इनका एक, एक वर्क था। And the name two factor theory doesn't indicate that there are only two factor. Two factor theory का मतलब ये नहीं होता है कि सिर्फ दो ही फैक्टर एक इंसान में है। No, general and specific categories है, ठीक है। There are more than two factors, क्योंकि हर फैक्टर का सब फैक्टर होगा which will depend on number of specific abilities in each test, right? तो दो फैक्टर थ्योरी का मतलब यही नहीं होता कि इंसान में सिर्फ दो ही फैक्टर है। दो फैक्टर थ्योरी का मतलब होता है कि दोनों फैक्टर्स के अलग-अलग सब फैक्टर्स भी होते हैं। तो अब स्पीयरमैन की थ्योरी को समझने के लिए हमको ये अज्यूम करना है कि any correlation between two test used by Spearman implies a factor common to both plus two specific factors. कि दो टेस्ट के बीच में जब हम कोरिलेशन देखना चाह रहे हैं तो उन्होंने कहा कि एक तो फैक्टर है जो कॉमन होता है और दो स्पेसिफिक फैक्टर्स होते हैं। तो मान लो दोनों टेस्ट को ए और बी कह दें और एक कॉमन फैक्टर जी है, तो दो स्पेसिफिक फैक्टर्स क्या हो गए? एस ए एस बी हो गए, राइट। देखो जब हम यहाँ पे आ रहे हैं, जब हम यहाँ पे आ रहे हैं तो हम क्या देख रहे हैं? S A S A S B और ये एक जी है। तो there are many specific factors but there is a common factor G. यहां पर देखो एक जी है और ये जनरल एबिलिटी को दर्शा रहा है, लेकिन स्पेसिफिक में क्या है? वर्बल है, स्पेशियल है, न्यूमेरिकल है, मैकेनिकल है। ये एक पर्सन की स्पेसिफिक एबिलिटीज है। हो सकता है किसी एक पर्सन में की स्पेशल एबिलिटी बहुत अच्छी हो, किसी में नहीं हो, वो that is a specific ability of the person, right. तो अगर हम यहाँ पे भी देखो तो each ellipse stands for a mental test. Her ellipse इसमें मेंटल टेस्ट को दिखा रही है। Ellipses are permitted to overlap G to different extents in order to indicate that the fact that some tests are more heavily loaded with G than other. और यहाँ पे देखो ये एलिप्सेस जो है वो क्या कर रही है, वो G को अलग-अलग तरीके से ओवरलैप कर रही है, right. The amount of correlation between any two tests is determined by the extent to which two tests are loaded. तो अमाउंट ऑफ कोरिलेशन दो टेस्ट के बीच में कैसे पता चलेगा कि कितने उसकी किस हिसाब से उसकी लोडिंग है।
जैसे टेस्ट ए एंड बी की अगर बात की जाए तो it will have high correlation क्योंकि उन दोनों में ही कॉमन जी है। देखो अगर हम यहाँ पे जाएं ए वाले में तो यहाँ जी में क्या है कि A and B high correlation रहेंगे because they both have much in common G, right. अब चार्ल्स स्पीयरमैन ने जो टेक्निक यूज की थी कोरिलेशनल एनालिसिस की एंड फैक्टर एनालिसिस की, ये कार्ल पियर्सन ने पहले यूज की है, राइट, जब उन्होंने ग्रुप्स ऑफ चिल्ड्रन पे काम किया था इंटेलिजेंस टेस्ट पे। तो his historical significance can be seen in the development of factor analytic method. और गिलफोर्ड ने कहा कि no single event in the history of mental testing has proved to be of such momentous importance जितना स्पीयरमैन की टू फैक्टर थ्योरी ने, अ, ने लेकर आया है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि ये गिलफोर्ड ने स्पीयरमैन के से रिलेटेड ये बात कही थी कि आज तक कोई भी ऐसा सिंगल इवेंट नहीं हुआ है in the history of mental testing जो इतना ज़्यादा मोमेंटस साबित हुआ हो। तो स्पीयरमैन ने पॉन्डर किया इस रिजल्ट को and he wondered that high, that what higher generality it implied. The positive correlations clearly indicated that each test did not measure an independent attribute of mental functioning. अब ये positive correlations की इन्होंने बात कही कि there will be a positive correlation, लेकिन इसका मतलब क्या है कि हर टेस्ट, हर टेस्ट एक इंडिपेंडेंट एट्रीब्यूट कोई मेजर नहीं कर रहा है, ठीक है। तो चार्ल्स स्पीयरमैन ने फैक्टर एनालिसिस डेवलप किया था as a procedure for deciding between two versus the many factor theory by determining कि whether the common variance is a matrix of correlation coefficient, क्या इसको हमें एक सिंगल जनरल फैक्टर में लाना चाहिए या फिर हमें इसको ग्रुप फैक्टर्स में लाना चाहिए। तो इन्होंने फैक्टर एनालिसिस क्यों यूज़ की थी, ये पता लगाने के लिए इस्तेमाल की थी कि क्या हमें जो मैट्रिक्स ऑफ कोरिलेशन कोफिशिएंट्स हैं उनको हमें एक सिंगल जनरल फैक्टर में ही लाना चाहिए, रिड्यूस करना चाहिए, या फिर हमें इसको सेवरल इंडिपेंडेंट ग्रुप फैक्टर्स में करना चाहिए। इसका डिसीजन लेने के लिए इन्होंने एक इंपॉर्टेंट, अ, कंसेप्ट लेकर आए थे टेट्राड डिफरेंसेस का। तो स्पीयरमैन ने प्रिंसिपल कंपोनेंट्स यूज नहीं किया था, अम, अ, पहले ओरिजिनल काम में, लेकिन ही computed entire matrix of correlation को। तो इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने, अ, प्रिंसिपल कंपोनेंट यूज नहीं किया और इन्होंने एक सिंपलर टीडियस प्रोसीजर को यूज किया था। प्री कंप्यूटर एज भी था उस समय पर। तो, अ, he computed entire matrix of correlation coefficients between all the pairs of test और इन्होंने पॉसिबल ग्रुपिंग्स ली थी चार मेजर्स की and he called it tetrad difference. So he, uh, took the possible groupings of four measures. This is also very important, ये भी आता है क्वेश्चन, ठीक है। तो टेट्राड डिफरेंसेस क्या है?
ये बहुत ज़्यादा बेसिकली जो टेट्राड डिफरेंस है एंड टेट्राड इक्वेशन है that were used to prove the G factor. तो tetrad differences and tetrad equations in Spearman ने यूज़ किया था जी फैक्टर को प्रूव करने के लिए। And he said that if there are four such activities like R one three, R two four etcetera, six correlation coefficients defined by equation will be R one three, R two four minus R one four, R two three. तो ये इनका इक्वेशन था, this was the tetrad equation, ठीक है। तो value of F approximates to zero, तो tetrad differences does in all cases comes to zero. तो इन्होंने बोला कि टेट्राड डिफरेंसेस हर केस में क्या होना चाहिए, जीरो आना चाहिए। So the variation in measured intelligence that was not explain, explainable in terms of general factor was attributed by to, uh, by specific factor. तो जो इंटेलिजेंस में जो वेरिएशन आएगा जो कि जनरल फैक्टर से एक्सप्लेनेबल नहीं है, उसको हम स्पेसिफिक फैक्टर्स में कर देंगे। So there were many different specific factors. तो वही बात आ गई कि बहुत सारे स्पेसिफिक फैक्टर्स हैं स्पीयरमैन के अकॉर्डिंग, लेकिन एक जी फैक्टर होता है। All intellectual task require some amount of G, लेकिन स्पीयरमैन ने कहा कि हर इंटेलेक्चुअल टास्क में जी की भी आवश्यकता है। तो according to Spearman, the more highly the two functions were correlated, the more highly saturated they were with G. तो उन्होंने कहा कि जितना ज़्यादा दो फंक्शन कोरिलेट करेंगे उतना हाईली वो जी से सैचुरेटेड होंगे, राइट right? और टेस्ट that, और उस समय जिस पे हाई जनरल लोडिंग्स की बात हो रही थी, that were abstract reasoning, comprehension and problem solving. तो अब अगर एक एग्जाम्पल को लेते हैं और उस एग्जाम्पल से समझते हैं कि टेट्राड डिफरेंसेस क्या है, ठीक है। तो किस तरीके से टेट्राड डिफरेंसेस को स्पीयरमैन ने यूज किया था ये जानने के लिए कि क्या कि उसको हमें एक सिंगल जनरल फैक्टर में रिड्यूस करना है या सेवरल ग्रुप फैक्टर्स में करना है। So he said that support suppose that we wish to compute tetrad differences mice पे हमें करना है, ठीक है। अब माइस में क्या है, लेंथ होती है, विड्थ होती है। लेंथ में भी उसकी एक लेग लेंथ होती है, टेल लेंथ होती है। तो leg length, leg width, tail length, tail width, ये चार इन्होंने लिए थे, ठीक है। ये पेयर ऑफ वेरिएबल्स हैं, इस पे कोरिलेशन कोफिशिएंट्स बनाए जाएँगे। And unsurprisingly that M I R positive as mice grow their parts get larger, ठीक है। तो लेकिन हमको ये जानना है, मतलब यहाँ पे जब इन्होंने कंप्यूट किया तो यहाँ पे जो इनका बेसिकली जो निकल कर आया वो ये था कि जैसे माइस ग्रो कर रहा है उनके पार्ट्स भी ग्रो कर रहे हैं।
है ना। तो लेकिन हमको ये जानना है कि वेदर जो कॉमन वेरिएंस है, क्या ये सिंगल जनरल फैक्टर दिखा रहे हैं, ग्रोथ को दिखा रहे हैं, या फिर two separate components of growth must be identified. मतलब क्या हमें इस, इन, इसको रिड्यूस करना चाहिए सिर्फ एक फैक्टर ग्रोथ में, या क्या हमें इसके सेवरल कंपोनेंट बनाने चाहिए लेग फैक्टर और टेल फैक्टर का, या फिर लेंथ फैक्टर या विद फैक्टर का। तो क्या हमें इसमें लेंथ फैक्टर और विद फैक्टर अलग-अलग करना चाहिए, या हमको एक सिंगल फैक्टर जी का ले लेना चाहिए ग्रोथ, ये हमें यहाँ पर देखना था, ठीक है। तो स्पीयरमैन ने एक टेट्राड डिफरेंस का फॉर्मूला बताया, R one three R two four R two three minus R two three R four, जहाँ पे आर कोरिलेशन कोफिशिएंट है, टू सबस्क्रिप्ट्स हैं, दो measures, that is R one क्या है, लेग लेंथ हो गया, और आर टू क्या हो गया, लेग विद हो गया। तो लेग लेंथ, लेग लेंथ और टेल लेंथ हमने एक साथ ले लिए, और थ्री क्या है, थ्री, हाँ, तो वन थ्री यानी लेग लेंथ और टेल लेंथ को हमने एक साथ ले लिया, और लेग विद और टेल विद को हमने एक साथ ले लिया। तो आर वन थ्री क्या है, R one three is the correlation coefficient between first and third measure या लेग लेंथ टेल लेंथ, ठीक है। तो आर वन थ्री क्या है, लेग लेंथ है, आर वन, आर वन क्या है, लेग लेंथ है, और आर थ्री क्या है, टेल लेंथ है। Are to क्या है, लेग विद है, और आर फोर क्या है, टेल विद है। तो इसने इस तरीके से हमने इसको ले लिया। अब हमारे एग्जाम्पल में जो टेट्राड डिफरेंस है वो ये है, ठीक है, R one three into R two four minus R two three into R one four, ये हमारा क्या है, टेट्राड डिफरेंसेस है। तो इसको इस तरह देख लो, लेग लेंथ ये तुम्हारा हो गया वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर, वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर, तो वन और थ्री हमारा कहाँ, ये देखो ये लिखा हुआ ना, वन क्या है, लेग लेंथ है, थ्री टेल लेंथ है, तो वन और थ्री को हमने एक साथ ले लिया, और लेग विद को टू को एक साथ ले लिया, टेल विद को एक साथ ले लिया इस तरफ में। अब इस तरफ में हमने क्या लिया, आर टू थ्री ले लिया, टू थ्री का मतलब क्या है, लेग विद और टेल विद ले लिया, और वन फोर का मतलब कि लेग लेंथ और टेल विद ले लिया, टू थ्री, ठीक है। मतलब एक, एक तरफ हमने सेम चीज ली, दूसरी तरफ हमने डिफरेंस लिया। जैसे यहाँ पे हमने दोनों के लेंथ को लिया वन थ्री और टू फोर, दोनों के विद को लिया, और जब हम इस साइड वाले राइट वाले में लेंगे माइनस के बाद वाले में, तो हमने यहाँ पे टू थ्री लिया, यानी लेग का विद ले लिया, टेल की लेंथ ले ली, है ना। तो ये टू थ्री ले लिया और वन फोर क्यों ले लिया, लेग का लेंथ ले लिया, टेल की विद ले ली। इस तरह हमने इसको डिवाइड किया। ये फॉर्मूला होता है, इसी तरह हमें लेना होता है।
अब स्पीयरमैन ने आर्ग्यू किया कि tetrad differences of zero imply the existence of a single general factor, while either positive or negative values indicate that group factor must be recognized. तो स्पीयरमैन क्योंकि जी फैक्टर के बारे में बात कर रहे थे, तो स्पीयरमैन ने कहा कि जब टेट्राड डिफरेंसेस जीरो आएगा तो इसका मतलब कि एक फैक्टर है, एक सिंगल जनरल फैक्टर है। इस एग्जाम्पल में सिंगल जनरल फैक्टर ग्रोथ होगी अगर जीरो आंसर आ गया। लेकिन अगर जीरो आंसर नहीं आता है और अगर पॉजिटिव या कोई नेगेटिव वैल्यू आएगी तो इसका मतलब कि ग्रुप फैक्टर्स भी रिकॉग्नाइज होने चाहिए। सपोज फॉर एग्जाम्पल the group factor general body length, general body width govern the growth of mice. तो यहाँ पे इसका क्या बोल रहा है कि एक जनरल बॉडी लेंथ और जनरल बॉडी विड्थ, यहाँ पे दो फैक्टर आ गए, ग्रोथ को नहीं रखा हमने, क्यों? तो इस केस में हमें हाई पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी फॉर द टेट्राड डिफरेंसेस। अगर हम ये कह रहे हैं कि general body length, general body width इसको गवर्न कर रही है तो हमें हाई पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी। क्यों? क्योंकि जो कोरिलेशन कोफिशिएंट है लेंथ का दूसरी लेंथ के साथ या विड्थ का दूसरी विड्थ के साथ, that is higher than the correlation coefficient of a width with length, right? तो अगर हम ये कह रहे हैं कि that group factor general body length, general body width ये गवर्न करता है माइस की ग्रोथ को, तो हम यहाँ पे क्या कहेंगे कि पॉजिटिव वैल्यू हमको मिल रही है लेंथ की दूसरे लेंथ के साथ और विड्थ की दूसरे विड्थ के साथ, रादर देन, क्यों? क्योंकि हमको हायर बॉडी लेंथ मिल रही है ना, बॉडी लेंथ हमने एक फैक्टर लिया है ना, तो बॉडी लेंथ मतलब लेंथ का लेंथ के साथ, और एक फैक्टर हमने लिया है जनरल विद यानी विद का विद के साथ। तो हम यहाँ पे ये नहीं कहेंगे कि लेंथ और विद का कोरिलेशन हाई है, नहीं, लेंथ और लेंथ का कोरिलेशन हाई था, तभी हमने इन फैक्टर को बनाया, ठीक है। अब देखो जैसे लेफ्ट हैंड साइड का टेट्राड इक्वेशन, वही हमने बात कही ना कि लेफ्ट साइड वाला टेट्राड इक्वेशन जो आर वन टू और ये था, अगर हम देखो यहाँ पे देखो ध्यान से, यहाँ आर वन थ्री और are to four की जब बात हो रही है तो लेफ्ट साइड वाला क्या है, ओनली लेंथ विथ लेंथ या विद विद लेंथ, लेकिन राइट हैंड साइड क्या बता रहा है, only length with width, length का विद के साथ, ठीक है। लेकिन अगर only a single general growth factor regulates the size of the mice, then length with length with width should show as high a correlation as length with length or width with width, और टेट्राड डिफरेंसेस जीरो होने चाहिए। तो अगर, अगर सिंगल जनरल ग्रोथ फैक्टर आता निकल के, या हमको अगर इसको रेगुलेट करता माइस की साइज को, तो आंसर जीरो होता, ठीक है। लेकिन भले ही टेट्राड डिफरेंसेस जीरो हो, लेकिन कोरिलेशन कोफिशिएंट्स इक्वल नहीं होते हैं, they need not be equal. मतलब लेग विद लेग लेंथ के साथ पॉइंट एट जीरो कोरिलेशन है, लेकिन टेल विद का टेल लेंथ के साथ पॉइंट वन एट है, ठीक है। तो उससे इसका कोई लेना देना नहीं है, इसमें दे-, लेना देना सिर्फ इतना है कि टेट्राड डिफरेंसेस जीरो आने चाहिए। सैचुरेशन और लोडिंग का क्या मतलब होता है?
It refers to the correlation between text and factor axis. जितना स्ट्रांगली वो लोड कर रहा है, लोडिंग्स जैसे पॉइंट, जैसे यहाँ पे है ना point one zero, point four zero, ये सारी लोडिंग्स है विद द फैक्टर, ठीक है। जैसे अगर हम ए का, ए की लोडिंग देखो, सी और बी, अगर हम बी और सी का कोरिलेशन देख रहे हैं, देखो बी और सी का कोरिलेशन पॉइंट वन सिक्स है, तो दिस इज द लोडिंग्स, ये लोडिंग है, ठीक है। और देखो सब वेरिएबल का खुद के वेरिएबल के साथ क्या होता है, जीरो जीरो होता है। ये क्रॉस लगा है ना, क्रॉस का मतलब क्या है कि उसका खुद के साथ का कोरिलेशन वन होता है, ठीक है। ओके, अब बात करते हैं हम लोग, तो उन्होंने ये देखा यहाँ पर, जैसे देखो आर ए बी और आर सी डी ले लो, तो ए बी क्या है, अब आ जाओ ए और बी पे, ए और बी पॉइंट फोर जीरो है, ये ए है ये बी है, तो पॉइंट फोर जीरो हो गया है ना। अब आर सी डी देख लो, ये सी है, सी के संग डी पे जाओ पॉइंट वन एट है। फिर आर ए डी पे चले जाओ, R A D, R is the correlation, R यहाँ पे इसका कोई मतलब नहीं है, आर का मतलब होता है कोरिलेशन कोफिशिएंट, इसलिए आर लिखा गया है यहाँ पे, ठीक है। ए डी पे चले जाओ, ए और डी पॉइंट फोर फाइव है ना। अब यहाँ ए और डी को हम लोग इस तरफ से भी देख सकते हैं, इस तरफ से भी देख सकते हैं। देखो दोनों की वैल्यू सेम है। अगर हम इस, अगर इस तरफ से देखो, जैसे अगर डी और ए अगर इस तरफ से हम देखें तो भी पॉइंट फोर फाइव है, और अगर हम डी और ए इस तरफ से देखें तब भी पॉइंट फोर फाइव है। ये थोड़ा सा बेटा ढक जा रहा है, लेकिन ठीक है, देख सकते हो आप लोग, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ रहा है, जीरो। तो he found that when correlation is calculated with different type of ability, और अगर हमें इस, अ, अ, जब and we find correlation among ability we get the difference as zero. Tetrad में डिफरेंस जीरो आना चाहिए। अब इनके अकॉर्डिंग क्या इंटेलिजेंस एक सिंगल कैरेक्टरिस्टिक्स है क्या, या क्या इसमें डिस्टिंक्ट पार्ट्स हैं? तो साइकोलॉजिस्ट ने जो पास्ट में जिन्होंने पढ़ाई की है इंटेलिजेंस के लेके, उन्होंने बेसिकली इंटेलिजेंस को एक जनरल यूनिफाइड कैपेसिटी माना, सिंगल कैरेक्टरिस्टिक्स डायमेंशन माना। अर्ली सपोर्टर थे, उन्होंने बिलीव किया कि performance on any cognitive task dependent on general factor. हम्म, तो और एक या दो स्पेसिफिक फैक्टर्स। तो स्पीयरमैन के according basically Spearman based his view on the finding that although tests of intelligence often contain different kind of items, जो कि, अ, जो स्कोर्स होते हैं इन आइटम्स पे वो हाईली कोरिलेट करते हैं। And this suggested that no matter how intelligence was demonstrated, it was related to single primary factor. तो उनके अकॉर्डिंग भले ही कि किस तरीके से इंटेलिजेंस डेमोन्स्ट्रेट किया जाए, वो सिंगल प्राइमरी फैक्टर से ही उसका रिलेशन है।
ठीक है। इफ टू, जैसे if two mental test are given to large number of people, Spearman noted कि कोरिलेशन कोफिशिएंट हमेशा पॉजिटिव रहेगा। कि अगर दो मेंटल टेस्ट को हम बहुत सारे लोगों को भी दे लें तब भी उसका कोरिलेशन हमेशा पॉजिटिव रहेगा, कोरिलेशन कोफिशिएंट हमेशा पॉजिटिव रहेगा। ये क्वेश्चन भी बहुत आता है। तो इस स्पीयरमैन की थ्योरी में देखो जानने लायक क्या है, जानने लायक यही है कि स्पीयरमैन ने जी फैक्टर के बारे में क्या कहा कि जी फैक्टर एक होता है, स्पेसिफिक फैक्टर कई सारे होते हैं। टेट्राड इक्वेशन, टेट्राड डिफरेंसेस उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया, इन्होंने फैक्टर एनालिसिस का इनका बहुत बड़ा रोल था। टेट्राड डिफरेंसेस में इन्होंने जीरो की बात कही, इनका इक्वेशन देख लो, R one two R one four minus R two three R three four, इस तरह से इनका पूरा इक्वेशन है, है ना। अब इक्वेशन भी आता है कि इस, अब मान लो माइनस की जगह प्लस लगा दिया तब, तो आपको ये सब भी पता होना चाहिए, टेट्राड डिफरेंसेस इन्होंने जो कहे। तो ये स्पीयरमैन की पूरी एग्जैक्टली थ्योरी थी जो इन्होंने इंपॉर्टेंट चीज़ें अपनी थ्योरी में कही है। इसके आगे आई हैव थॉट कि I will bring some MCQ also, इससे रिलेटेड कुछ कुछ क्वेश्चंस लेके आ जाते हैं ताकि आप लोगों को आसानी रहेगी उन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए चीज़ें समझने में, ठीक है। तो I will try my level best. और, अ, अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लग रहा है और इससे आपकी कुछ भी थोड़ी भी हेल्प हो पा रही है, किसी भी टॉपिक पे कुछ भी हेल्प हो पा रही है, तो ज़रूर ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, PsychologyKiPaathshala को like share subscribe comment, and अगर कुछ भी टॉपिक पढ़ना हो, कुछ भी चीज़ें हो, कोई भी फीडबैक हो तो ज़रूर ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शंस में बताना। And I am really really sorry for the delay, uh, but मैं I will try my level best कि और थोड़ा जल्दी जल्दी मैं वीडियोज़, uh, लेकर आऊँ, लेक्चर्स लेकर आऊँ। Okay, so yes, I hope कि आपको स्पीयरमैन समझ आया होगा, और अगर नहीं भी समझ आया तो एक बार मुझे ज़रूर बताना, तो मैं फिर से इसको, अ, you know समझाने की कोशिश करूँगी। अ, बट जितनी भी इंफॉर्मेशन, जितना भी मैटर मेरे इस, इसमें है, ये सारा हर जगह का है, it is not only from one part. तो मेरे हिसाब से अगर आप इसको पढ़ लोगे तो you will be able to solve Spearman's theory. ठीक है, ओके, ऑल द बेस्ट।